नमस्कार, आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। आज मैं अपने इस किचन में आपके लिए लेकर आई हूँ Maggi Pakode. खाने में बड़ा ही टेस्टी होगा और दिखने में तो यह आपको लग ही रहे हैं ना कितना यम्मी। तो आज बनाते हैं हम Snacks में Maggi Pakoda. तो इसके लिए हम लेंगे बारीक कटा हुआ एक प्याज, बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, आधी शिमला मिर्च जिसे भी बारीक काटा हुआ है, लंबे टुकड़ों में काटी हुई गाजर है एक, थोड़ी सी हम इसमें हींग का इस्तेमाल करेंगे, हाफ बाउल बेसन है और दो चम्मच चावल का आटा राइस फ्लोर लिया है, जो कि इसे क्या है पकौड़ों को क्रिस्पी बनाएगा। यह मैगी है, तो एक मैगी का पैकेट है और साथ में इसमें एक मसाला का पैकेट हमने लिया है। मसालों में हम इसके अलावा अजवाइन डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर है, नमक है, चिली फ्लेक्स है, कुटी हुई अदरक है एक चम्मच, कसूरी मेथी ली है जिससे कि खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी, तो हाँ आधा आप कसूरी मेथी मान लीजिए, आधा चम्मच है। भुना हुआ जीरा है। इसके लिए सबसे पहले हम मैगी को तैयार करते हैं। तो मैगी डाल दी, साथ में हमने इसमें एक पैकेट जो मसाला था वह भी डाल दिया है। पानी को हम कम ही रखेंगे, तो कम पानी में हमने मैगी को तैयार कर लिया है। एकदम खिली खिली मैगी होनी चाहिए। दूसरा क्या है, एक बड़ा बाउल लेंगे, मैगी तो तैयार हो चुकी है। बाउल में हमने प्याज डाला है, गाजर डाला है, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, मैगी जिसे हमने अभी तैयार किया था, अभी ये थोड़ी ठंडी भी हो चुकी है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कुटा हुआ अदरक, अजवाइन एक चम्मच, भुना हुआ जीरा आधा चम्मच, कसूरी मेथी, धनिया पत्ती, हींग, चावल आटा, राइस फ्लोर एक चम्मच, बेसन तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें बेसन का डाला है, लाल मिर्च पाउडर, अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप थोड़े और क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं मिर्च की, मैंने दो चम्मच मिर्च डाला है, नमक स्वाद अनुसार। इसके अलावा मैं इसमें थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए इसमें चिली फ्लेक्स डालूंगी। अच्छे से मिक्स कर देते हैं, जिससे कि जो भी मसाले ऊपर थे वह नीचे तक आराम से मिक्स हो जाए और मैगी जो आपस में चिपकी हुई थी वह भी क्या खिल जाती है इस तरीके से करने से। थोड़ा ध्यान से करना होगा जिससे मैगी टूटे नहीं।
अब मैं इसमें अपने हाथों का इस्तेमाल करूँगी, उससे ही क्या है ये आपस में मसाले मिक्स होंगे। हाथ अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा। अभी देखिए इसमें थोड़ी पानी की कमी है, तो मैंने इसमें छोटे वाला बाउल एकदम, यानी कि दो बड़े चम्मच पानी के होंगे वह लिए, जिससे कि बस ये आपस में चिपक जाए। ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। तो ये देखिए पकौड़ों का मिश्रण बनकर तैयार है। कढ़ाई में तेल डाला हुआ है, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें क्या है, हम छोटी-छोटी बॉल बनाएंगे मैगी की, बिल्कुल इस तरीके की। तो हाथ से यह बॉल आप राउंड शेप में बना सकते हैं, बड़ी ही आसानी से बनेगी। आप चाहें तो इस मिश्रण में और भी सब्जियां काट कर डाल सकते हैं। तो वन बाय वन हाथों की सहायता से इस तरीके से गोल शेप में आप पकौड़ी बना सकते हैं। और जब ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब हम इसे धीरे-धीरे पलट देंगे। गैस की फ्लेम को कम ही रखेंगे जिससे कि अंदर से वे पक जाए, पकने में टाइम लगेगा। और इसे पलटते समय भी ध्यान रखना है, तो धीरे-धीरे पलटना है। तो मैं इस तरीके से स्पैटुला की मदद से इसे साइड से इस तरीके से दोनों साइड से पलट देती हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को दबाना भी ना भूलिएगा, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगी तो आप उसका नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त कर सकेंगे। ये देखिए एकदम गोल्डन ब्राउन ये हो चुके हैं। अब इन्हें हम टिश्यू पेपर पर निकाल देते हैं, जिससे जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो टिश्यू पेपर पर आ जाएगा। तो मैंने इन्हें दोनों साइड से क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन कर लिया था। तो यह देखिए है ना एकदम crispy golden brown Maggi pakora. अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।